हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही टेस्टी लगने वाली और खाने में झटपट से बन जाने वाली ये मटर और आलू की सब्ज़ी है। इसको हम निमोना नाम से भी जानते हैं। आपने बहुत बार सुना होगा, बहुत लोगों को कहते सुना होगा कि आज हमने matar ka nimona बनाया है। तो जिन लोगों ने नहीं खाया होगा उनको ऐसा लगता होगा कि ना जाने निमोना किस चीज़ को कहते हैं। तो मैं आज आपको बताती हूँ और बहुत ही सरल तरीके से बनने वाला ये matar ka nimona है और ये बहुत ही कम मटर की मात्रा में ये बन करके रेडी हो जाता है और ये खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो आइए चलिए बनाते हैं matar ka nimona। तो देखिए सबसे पहले मैंने इस तरीके से फ्रेश वाले मटर लेने हैं आपको। आपको सफल मटर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि सर्दी के मौसम में जो मटर आते हैं वो बहुत ही टेस्टी होते हैं और खाने में बहुत ही मीठे लगते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने आधा कटोरी मटर ले लिए हैं और उनको अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड आपको इस तरीके से करना है कि एक बार मिक्सी को चालू और एक बार बंद करना है। तो इसी तरीके से हमको इसको दरदरा पीस लेना है। हमको इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। बिना पानी के हमको इसको अच्छी तरीके से पीस लेना है और इसको मैंने पीस करके कर दिया है साइड में और उसके बाद मैं डालूँगी इसके अंदर आलू। तो आप आलू, नए आलू का ही इस्तेमाल करें और जिस तरीके से मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में इसको काटा है आप उसी तरीके से इसको काट लें। और फटाफट से मैं कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल गरम कर लिया है और उसमें डाल दी है आलू फ्राई होने के लिए। और जब तक आलू फ्राई होते हैं तब तक मैं इसका जो इसके अंदर मसाला हो डलेगा वही मसाला मैं बना करके बताती हूँ आपको कि मैं इसके अंदर कौन सा मसाला डालती हूँ ताकि इसका एक अलग ही फ्लेवर हमारे खाने में आए। तो देखिए सबसे पहले मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से धनिए को धन, धनिए की आपको पीछे से थोड़ी सी सफाई करके उसकी जो मोटी डंडियाँ होंगी वो आपको हटा लेनी है इस तरीके से, जिस तरीके से मैंने काट करके हटा ली है। और आपको हमेशा धनिया धो काटने से पहले ही धो लेना है क्योंकि धोने के बाद काटने से इसके पोषक तत्व ख़त्म हो जाते हैं और ये बहुत दिक्कत भी होती है इसको धो करके काट करके धोने में। तो इसी तरीके से मैंने पहले धनिए को अच्छी तरीके से धो लिया है और उसके बाद मैंने काट दिया। अब मैं इसके अंदर डालूँगी एक टुकड़ा अदरक का डालूँगी। अदरक से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और साथ में अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी कलियाँ लहसुन की डालेंगे। लहसुन ऑप्शनल है, अगर आप लोग खाते हैं तो डालें, नहीं खाते हैं तो रहने दें, लेकिन मैं तो लहसुन खाती हूँ तो इसलिए मैंने इसमें चार से पाँच कलियाँ लहसुन की डाल दी है। और इसके अंदर हम लाल मिर्च का इस्तेमाल कम करेंगे, इसलिए मैंने इसमें तीखी वाली दो से तीन हरी मिर्च डाल दी है। साथ में डाल दिया है थोड़ा सा जीरा और उसके बाद डाल दिए मैंने आठ से दस दाने एक काली मिर्च के डाले हैं। काली मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, एक अलग से तीखापन पन जो हमको सब्जी में चाहिए होता है वो तीखा तीखापन काली मिर्च से ही बनता है। और देखिए इस तरीके से इसका बहुत ही अच्छी तरीके से आप फाइन पेस्ट बना लें और फाइन पेस्ट बना करके मैंने इसको कर दिया है साइड में। और मैं फटाफट से काट लूँगी टमाटर। टमाटर देसी टमाटर ही सर्दियों में इस्तेमाल करें क्योंकि ये बहुत ही जूसी होता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और देखिए टमाटर काट लेने के बाद तब तक इधर बहुत ही अच्छी तरीके से आलू भी फ्राई हो गए थे। तो देखिए आलू बहुत ही क्रंची ब्राउन कलर के जब हो जाए, अस्सी परसेंट तक आलू पक जाने चाहिए। तो मैंने आलू को अच्छी तरीके से फ्राई करके गोल्डन होने तक मैंने इसको निकाल करके साइड कर दिया और उसी तेल में मैंने डाल दिए हैं जो मैंने मटर को क्रश किया था, वो मटर को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो देखिए मटर को आपको तब तक इसके अंदर अच्छी तरीके से भून लेना है जब तक ये कुरकुरा टाइप में नहीं हो जाए। इसका ये कुरकुरा जैसा हो जाएगा, इसका पानी सारा सूख जाएगा। और मैंने मटर के दा, के दानों को भी साइड में निकाल करके रख लिया है। अब मैं डाल दूँगी कढ़ाई में तेल, साथ में डाल दूँगी मैं इसमें जीरा और डाला है मैंने तेज़पत्ता, एक छोटी सी मैं इसके अंदर दालचीनी ऐड करूँगी और साथ में डालूँगी मैं इसके अंदर, आप देखिए सूखी हुई लाल मिर्च डाली है। लाल मिर्च मैंने तीखी वाली ली है इसलिए मैंने एक ही लाल मिर्च डाली है और साथ में डाल दिया है मैंने इसके अंदर हींग। और अब हम इसके अंदर डालेंगे जो मैंने टमाटर काटे थे, तो मैंने इसके अंदर टमाटर काट करके और डाल दिए हैं। और टमाटर को हमको मीडियम टू लो फ्लेम पर बहुत ही अच्छी तरीके से भून लेना है जब तक कि ये अच्छी तरीके से गल नहीं जाए। जब ये अच्छी तरीके से गल जाएगा, देखिए इस तरीके से ये गलने लग गया है और ये तेल रिलीज़ करने लग गया है, तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है नमक। नमक हमको इसी समय पूरा डाल देना है जितना भी हम नमक खाते हैं। और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगी धनिया पाउडर और साथ में मैं इसके अंदर डालूँगी गरम मसाला पाउडर और साथ में मैं डालूँगी इसमें आधी चम्मच ही आपको लाल मिर्च डालनी है क्योंकि सब्ज़ी का कलर हरा होना चाहिए और हरे के कारण ही मैंने इसके अंदर तीखी वाली दो से तीन हरी मिर्च डाली थी। तो देखिए इसी तरीके से आपको बहुत ही अच्छी तरीके से इसको भून लेना है और थोड़ा थोड़ा पानी करके आप मसाले को अच्छी तरीके से भून लीजिए। अब जब मसाला अच्छी तरीके से तेल छोड़ने लग जाए तो उसके बाद मैंने डाल दिया है इसके अंदर जो हमने धनिया, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डाल करके जो पेस्ट बनाया था वो पेस्ट इसके अंदर डाल दिया है। और आपको इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मीडियम टू लो फ्लेम पर छः से सात मिनट तक बहुत ही अच्छी तरीके से भून लेना है। और देखिए जब ये इस तरीके से तेल रिलीज़ करने लग जाए तो अब हम इसके अंदर डालेंगे आलू, जो आलू हमने बॉईल किए थे, बॉईल सॉरी जो आलू हमने भूने थे। तो देखिए इस तरीके से आलू और मटर मैंने दोनों एक साथ डाल दिए हैं और आपको इसी तरीके से दोनों एक साथ डाल करके और बहुत ही अच्छी तरीके से इसको भून लेना है ताकि ये जो भी मसाला है इसके अंदर अच्छी तरीके से चिपक जाए। और उसके बाद अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर पानी और पानी आपको इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही रखना है क्योंकि जब मटर पकते हैं तो ये थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। तो इसी तरीके से मैंने इसके अंदर पानी ऐड कर दिया और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है और ये खाने में भी उतना ही अच्छा है जितना ये देखने में अच्छा लग रहा है। तो आप एक बार इसको इसी तरीके से बना करके देखिए, आपको ये खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। और सब्ज़ी अब बन करके पूरी तरीके से हो चुकी है तैयार। तो अब मैं इसमें करूँगी फाइनल टेस्ट के लिए तैयारी। तो मैं इसमें डाल दूँगी देसी घी।